अनुपम शान्ती और उत्कृष्ट भक्ती का केंद्र भागलपूर के एतिहासिक वदार्शिक स्थलों में से गंगा तट परिस्थित महर्शी मही आश्यम बहुत प्रसिद्ध है महर्शी मही का भव्याश्यम आज आत्मग्यान की स्वर्नीम ज्योती चतुर्दिक बिखे रहा है यह स्थान कुपा घाट के नाम से प्रसिद्ध है यह मनोरम एवं धार्मिक स्थल भागलपूर रेलवे स्टेशन से 7 किलोमीटर उत्तर पूरु माया गंज में स्थित है यहां के पार्क और प्रकिर्ती चटा सैलानियों और धर्मा न्यूयाईयों के मन को अजीब सा सुकून देता है सिद्ध महापुरुष महर्शी मही और संत सेवी जी का समाधी अस्थल भी काफी आकरशक है जो लोगों को अपनी ओर आकरशित करता है महर्शी मही का समारक स्थल को महर्शी मही आश्यम के नाम से जाना जाता है आश्यम परिसर में खुबसूरत पुश वाटिका है परतिवर्श यहां संत मत समाज के लाखो श्रधालू देश विदेश से दर्शन के लिए आते है महर्शी महिद्दास की तपोस्थली होने के अलाबा कुपपा घाड की गुफा एवं यहां की भूमिगत कलात्मक तरीके से बनी गुफाएं बहुत प्राचीन वा एतिहासिक है अधिगा में अंधिरी सांकरी गुफा को कुपपा कहा जाता है कुपपा का अर्थ अंधिरा होता है इसे दूर करने के लिए कुपी की अशेक्ता होती है कुपी दीपक को कहा जाता है कि प्राचीन काल में यह गुफा शिव मंदिर था अंग जन परदेश शिवलिंग मंत्र के सिलोवे शलोक में कुपेश्वर नात की चर्चा है फ्रांसिस बुक नान की डैरी में इस गुफा के पार्थिव शिवलिंग की चर्चा की गई है उनस्य तेती से लेकर 1934 सिस्वीर में महर्शी मही ने पूर्ण तत्परता के साथ 18 महेने तक कुपपा घाट की गुफा में शब्द यूग की कठोर साधना की फलसरूप ये आत्म साक्षात कार करने में सफल हो गए उस संत ने स्थल की गरिमा और परंपरा को पुना जीवित कर उक्त अस्थल का नाम मेही आश्यम और अपने आपको उसका दास घोशित कर संत जगत मेही दास के नाम से परसिद्ध हो गए भागलपूर जिला से हम बहतरीन वीडियो आप के लिए लाने वाले हैं अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें अगर आपको ये हमारे वीडियो पसंद आया तो हमारे इस वीडियो का लिंक जादा से जादा शेयर करें शुक्रिया